हरे कृष्णा दोस्तों, स्वागत है आपका CGPSC VYAPAM में एक बहुत ही शानदार और पॉजिटिव न्यूज के साथ। जी हाँ दोस्तों, 2200 पदों का भर्ती का प्रस्ताव, इसके साथ ही पिछले दरवाजों से जो भर्ती हुई है उसको, उस पर, उस भर्ती को कहीं ना कहीं निकालने, जो भी कर्मचारी आ चुके पिछली भर्ती से, पिछले दरवाजे से और कहीं ना कहीं पिछली सरकार के द्वारा, तो उन सभी लोगों को निकालने का भी प्रस्ताव किया जा रहा है। इसके अलावा संविदा के मैंने आपको बताया था, नए नियमों के मुताबिक हर विभाग में लगभग लगभग 50 से अधिक, 50% से अधिक पद खाली। इसी कड़ी में अगर हम सबसे पहले बात करते हैं तो आपको मैंने पिछले साल दिसंबर 2023 में ये खबर बताई थी कि भाई आ, कुछ विभागों में पिछले दरवाजों से भर्ती हुई है। इसी कड़ी में देखेंगे कि आ, आ, जो पेपर में छपी है नई दुनिया में, उसमें बताया गया कि पूर्ववर्ती सरकार में बैकडोर से नियुक्त 400 कर्मचारी को हटाने की तैयारी। बताया गया है कि प्रदेश में आबकारी विभाग के बाद सबसे बड़ा राजस्व देने वाला जो विभाग है वो है वन विभाग। रायपुर वन वृत्त में कार्यरत करीब 400 दैनिक वेतन भोगियों को हटाने की तैयारी की जा रही है। दरअसल मुख्य वन संरक्षक ने बजट का हवाला देते हुए दैनिक वेतन भोगी कर्मचारी और दैनिक श्रमिकों को हटाने का आदेश दिया है। ये सारी नियुक्तियां पूर्ववर्ती सरकार के कार्यकाल में की गई थी और इसको 18 दिसंबर 2023 के अंक में हमने आपको बताया भी था और इसमें प्रकाशित किया गया था। रायपुर वन मंडल में बैकडोर से लगभग 750 कर्मचारियों की भर्ती अफसरों के यहाँ डाक केयर कब्रिस्तान में की गई नियुक्ति शीर्षक से खबर प्रकाशित की गई थी। चौंकाने वाली बात यह है कि जंगल विहीन रायपुर वन मंडल में बैकडोर से बड़ी संख्या में दैनिक वेतन भोगी कर्मचारियों की भर्ती के खेल में वन अधिकारियों ने खुलकर नेताओं का साथ दिया। उनके चहेते लोगों को चौकीदार, ड्राइवर, बाबू, कंप्यूटर ऑपरेटर आदि के पद पर काम पर रखा। छत्तीसगढ़ दैनिक वेतन भोगी वन कर्मचारी संघ के पदाधिकारियों ने बताया कि वरिष्ठ दैनिक वेतन भोगियों और श्रमिकों को कार्य से पृथक होने का डर सता रहा है और पूर्ववर्ती सरकार ने श्रमायुक्त दर पर कार्य करने वाले उच्च कुशल, कुशल, अर्धकुशल, अकुशल श्रमिकों को चार हजार रुपए श्रम सम्मान निधि देने की घोषणा की थी और अगस्त 2023 से ही भुगतान करना प्रारंभ कर दिया था। लेकिन रायपुर मुख्य वन संरक्षक ने श्रमायुक्त दर में कार्य करने वाले श्रमिकों को बजट का हवाला देकर कार्य से पृथक करने के उद्देश्य से कम स्वीकृति दी है। तीन महीने से नहीं मिला है वेतन। संघ का कहना है कि छत्तीसगढ़ के अन्य वन वृत्त कार्यालय, वन मंडल कार्यालय, रेंज कार्यालय में काम करने वाले प्रोग्रामर, सहायक programmer, data entry operator, computer operator के साथ क्यों अन्याय हो रहा है। दैनिक वेतन भोगी पिछले तीन महीने से वेतन नहीं मिलने से परेशान है। दैनिक वेतन भोगी श्रमिकों के वेतन कटौती कर संविदा के समतुल्य वेतन प्राप्त करने वाले जॉब दर पर कार्यरत प्रोग्रामर, सहायक programmer, data entry operator, computer operator को चार हजार रुपए श्रम सम्मान राशि वेतन में बढ़ोतरी करने का आदेश दिया गया था। यह शासन के नियमों के विपरीत है। चार हजार रुपए की बढ़ोतरी केवल रायपुर स्थित कार्यालयों में कार्य करने वाले प्रोग्रामर, सहायक प्रोग्रामर, डाटा एंट्री ऑपरेटर और कंप्यूटर ऑपरेटरों की हुई है। अब ये तो सारी चीजें हो गई। इसके अलावा अगर हम बात करें तो करें तो कर्मचारियों की जो है अच्छी खासी नाराजगी है और बताया जा रहा है कि कर्मचारियों में भारी नाराजगी है। उनका कहना है कि जो मंत्री और नेता है नियमितीकरण की प्रक्रिया आरंभ करें, इस प्रकार से इनका कहना है। लेकिन कुल मिलाकर 400 कर्मचारियों की हटाने की जो तैयारी है वो इस विभाग के द्वारा की जा रही है। फिलहाल आगे क्या होता है ये तो देखने वाली बात है। अगली खबर इसी विभाग से है, वन विभाग से ही है और वन विभाग ने 21 साल बाद पद वृद्धि का प्रस्ताव 2955 नए पद मांगे हैं। देखिए, आपको मैं फिर से कहना चाहूंगा, जो वन सेवा संयुक्त सेवा की तैयारी कर रहे हैं उन सभी के लिए एक प्रकार का ये पॉजिटिव न्यूज साबित हो सकता है। देखिए, यहाँ पे बताया गया है कि वन मुख्यालय ने राज्य शासन को वन अमले में 21 साल बाद सेटअप रिव्यू का प्रस्ताव भेजा है। एसईएस वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग को भेजे गए पत्र में उल्लेख किया गया है कि विभागीय कामकाज में असंतुलन का सामना करना पड़ रहा है, इसलिए सेटअप रिव्यू आवश्यक हो गया है। पूर्व में भेजे गए प्रस्ताव के अनुसार बत्तीस पदों की वृद्धि की मांग की गई थी। ये पद वन मुख्यालय, क्षेत्रीय कार्यालय, वन्य प्राणी, वन अनुसंधान संस्थान के सेटअप की शामिल करते हुए मांगे थे। इसे पुनः संशोधित कर 2955 पदों का प्रस्ताव भेजा गया है। गौरतलब है कि मुख्यालय सेटअप की स्वीकृति वर्ष 2001 में तथा मैदानी सेटअप की स्वीकृति वर्ष 2003 में दी गई थी। मतलब देखिए कितनी पुराना जो सेटअप है वो चला आ रहा है, जबकि छत्तीसगढ़ में वर्तमान में 2001 से 2003 के बाद 2012 में 9 जिले, 2020 फिर 2023 में कितने सारे जिले बन चुके हैं और अभी भी जो सेटअप है वो पुराना ही है। तो यहाँ पे वही बताया गया है कि इसके बाद से विभागीय सेटअप का पुनरीक्षण नहीं हुआ है। वन विभाग को छोड़कर अन्य विभाग जिसमें पंचायत सहित स्वास्थ्य, श्रम, पुलिस, महिला एवं बाल विकास, नगरीय प्रशासन विभाग में 300 से 100 प्रतिशत तक सेटअप की वृद्धि हुई। बीते 21 सालों में वन विभाग में महज मात्र 0.25 परसेंट की वृद्धि की गई। राज्य के वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग में अन्य राज्यों की तुलना में कम अमला स्वीकृत है, जबकि राज्य का चौवालीस प्रतिशत भाग वन क्षेत्र है। राज्य में वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग में कई अन्य योजनाएं जैसे कैंपा, राष्ट्रीय बांस मिशन, संयुक्त वन प्रबंधन, वन विकास अभिकरण, ग्रीन इंडिया मिशन, मनरेगा, जन सूचना चालू होने के कारण कार्यभार में वृद्धि हुई है और सेटअप पुनरीक्षण एक दशक से लंबित है। गौरतलब है कि सेटअप का पुनरीक्षण वर्ष 2010 से विचाराधीन है। इस संबंध में वित्त विभाग के अधिकारियों के साथ कई बार बैठकें हो चुकी, बावजूद इसके सेटअप पुनरीक्षण का प्रस्ताव अनुमोदन नहीं हुआ है और सेटअप कम होने की वजह से वन अपराध पर अंकुश नहीं लगाया जा रहा है। तो निश्चित तौर पर आप देख रहे हैं कि भाई किस प्रकार से सेटअप की कमी की वजह से कहीं ना कहीं आप देख रहे हैं कि किस प्रकार से वन अपराधों में अंकुश लगाने पर वन विभाग का जो अमला है वो सक्षम नहीं हो पा रहा है और इसी वजह से वन विभाग ने फिर से 2955 पदों का जो एक प्रस्ताव है वो शासन के समक्ष सेटअप रिव्यू करने का भेजा है कि भाई अब हमको नए सेटअप की आवश्यकता है, चाहे वो प्रथम श्रेणी हो, द्वितीय श्रेणी हो, तृतीय श्रेणी हो, सभी श्रेणियों पर कहीं ना कहीं पूरी तरीके से।
जो नया सेटअप है वो आ, आ, बोल सकते हैं नया सेटअप स्वीकृत करने का आवेदन जो है वो शासन के समक्ष वित्त विभाग के अधिकारियों को भेजा है। फ़िलहाल अगर ये सेटअप जो हो जाता है, अगर सक्सेस हो जाता है तो कहीं ना कहीं इसमें सभी पद बढ़ेंगे। जहाँ पे अगर हम बात करें आ, बोल सकते हैं आपके द्वितीय श्रेणी के अगर हम पद की बात करें तो आपके एसीएफ की बात हो, रेंजर की बात हो। मैंने आपको कुछ दिन पहले बताया था कि जो वन रेंजर की बात करें तो रेंजर के बीस पद है और एसीएफ के दो पद वर्तमान में सीधी भर्ती वाले पद जो है वो रिक्त है। टोटल अगर हम बात करें तो 22 पद जो है वो रिक्त है। तो अब देखिएगा 22 पद रिक्त है और इसके अलावा भी कुछ महीनों में बहुत सारे लोग रिटायर भी होंगे और फिर उनका कुछ प्रमोशन होगा, तो और भी पद जो है इसमें रिक्त होंगे। तो और इसके साथ अगर ये पद भी जो स्वीकृत हो जाते हैं तो एक बड़ी संख्या जो है वो हो सकती है विभागों में रिक्त पदों के संबंध में। तो आप लोगों के लिए अच्छी खबर है। बहुत सारे अभ्यर्थी जैसे फॉरेस्ट गार्ड की बात करते हैं कि सर हमारा भर्ती कब हो सकता है, तो देखिए निश्चित तौर पर जैसे ही आचार आदर्श आचार संहिता समाप्ति होगी और उसके बाद आपको विभाग के पास कहीं ना कहीं जाना होगा और निश्चित तौर पर विभाग भी इस पर कार्यवाही अग्रसर करेगा, क्योंकि विभाग में भी विभागीय अमला भी जो चतुर्थ श्रेणी की बात करें फॉरेस्ट गार्ड की तो बहुत ही कम है और इस वजह से जो वनों में अपराध हो रहे हैं, जो वन के जो चीज़ें हैं, संसाधन है, वहाँ जो भी अपराध हो रहे हैं उनमें कमी करने के लिए इन सभी की भर्ती करना अत्यंत आवश्यक है। अतः बहुत ही जल्द आप लोगों को इसके संबंध में जानकारी विभाग की वेबसाइट पे आपको देखने को मिल जाएगी। हमारे द्वारा भी आपको सबसे पहले ये जानकारी दे दिया जाएगा कि क्या अपडेट है, जो भी अपडेट होगा आपको तुरंत जो है वो दे दिया जाएगा। फिलहाल यही सब आप सभी को जानकारी देना था। आशा करता हूँ कि चीजें आप लोगों को समझ आई होगी। देखिए विभाग में बहुत सारे पद अभी भी खाली है फिफ्टी परसेंट, तो निश्चित तौर पर आदर्श आचार संहिता पर अब कुछ ही दिन का खेल बचा है, उसके बाद आप देखेंगे कि कैसे खटाखट भर्तियां आपके समक्ष होगी। फिलहाल पॉजिटिव रहिए और अपना तैयारी को और चार चांद लगाइए। बताने का मकसद यही है कि भाई देखिए किस प्रकार से सारी चीजें हो रही है। वीडियो यही तक, आशा करता हूँ चीजें समझ आएगी। वीडियो अच्छा लगा तो ज़्यादा से ज़्यादा तक शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी स्वस्थ रहें, मस्त रहें और पॉजिटिव रहें।